नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। जैसे कि आप सभी को मालूम है, फ्री स्मार्टफोन tablet yojana आप सभी को मालूम होगा इसके बारे में, जिसमें आईटी और डिग्री डिप्लोमा छात्रों के लिए ये वितरित किया जाने वाला है। तो ये कब वितरित किया जाएगा, इससे लेकर एक बड़ी अपडेट आ चुकी है, जिसके बारे में आपको जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को आप बिल्कुल कंप्लीट देखिएगा। और इस योजना से संबंधित कोई भी अपडेट आती है, यदि आपको उस अपडेट से जुड़ी जानकारी चाहिए तो इस वीडियो के नीचे आपको एक बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसे जरूर दबाइएगा। तो चलिए मैं आपको लेके चलता हूं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां पर साथियों अपडेट आ रही है और उस अपडेट को आपको देखना जरूरी है और साथ ही साथ उसमें एक वेरिफिकेशन भी करना है। यदि आप वेरिफिकेशन नहीं करते हैं तो आपको ये जो योजना है इसका लाभ नहीं मिलने वाला है। तो क्या करना पड़ेगा, चलिए मैं आपको बताते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको लेके चलता हूँ, जो कि आप यहाँ पर देखिए, ये आपका DG Shakti U P dot G O V dot in की ऑफिशियल वेबसाइट है। बहुत सारे छात्रों को ये जानकारी होगा, इस योजना के तहत आप सभी को यहाँ पर टैबलेट मिलता है और बहुत सारे कॉलेजों में आपको स्मार्टफोन भी दिया जाता है। कभी-कभी आपको देखने को मिलेगा कि आईटीआई छात्रों को टैबलेट भी मिल जाता है, कभी-कभी स्मार्टफोन भी मिल जाता है और कुछ छात्रों को ऐसे भी देखने को मिलता है कि उनका थोड़ा सा लेट होता है, लेकिन उनको ये फाइनली मिल ही जाता है। लेकिन इस बार यदि आप ये काम नहीं करते हैं तो आपको इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। अब आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको इस वेबसाइट पे आना है। अब इस वेबसाइट पे आप कैसे आ पाएंगे, सबसे पहले साथियों मैं आपको बता दूं, गूगल क्रोम ब्राउजर पे जाना है। आप यहां पर देखिए डीजी शक्ति पोर्टल आप ओपन कीजिएगा। अब जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे साथियों, इसकी आप ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। यदि आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं आ रहे हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से क्लिक कीजिएगा, आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। और आने के बाद साथियों आपको करना क्या है, ध्यान से देख लीजिए। यहाँ पर आपको थोड़ा सा जूम करके मैं आपको दिखा देता हूँ, ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर देखने को मिल जाता है मेरी पहचान पोर्टल के माध्यम से ई के वाई सी। यदि आपने ई के वाई सी नहीं किया है तो आपको इस पर क्लिक करना है, क्योंकि साथियों जब तक आप ई के वाई सी नहीं करेंगे लिस्ट में आपका नाम नहीं आएगा और यदि नाम नहीं आता है तो आपको कॉलेज के द्वारा ये इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। तो आपको करना क्या है, इसी पे क्लिक कर देना है। और जैसे साथियों आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है कई चीज़ें, जैसे कि यहाँ पर सेलेक्ट करने के लिए कहा जा रहा है। मैं आपको क्रम वाइज दिखा देता हूँ, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले तो आपको यहाँ पर अपने आईटीआई कॉलेज का नाम सर्च करना है, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे सर्च कीजिएगा, अपने कॉलेज का नाम सर्च कीजिएगा और इसके बाद यहाँ पर भी आपको कॉलेज का नाम सर्च करना है। यदि आप ग्रेजुएशन के छात्र हैं, बीए बीएससी के छात्र हैं, तो अपने कॉलेज का नाम सर्च कीजिएगा और यदि आप आईटीआई के छात्र हैं साथियों तो दोनों में यहाँ पर सर्च कीजिएगा, आपको देखने को मिल जाएगा अपने कॉलेज का नाम। और वहाँ पे साथियों आप नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर मेन चीज़ होता है जो कि इनरोलमेंट नंबर, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा।
इस चीज़ को आपको प्राप्त करना है और ये आपका कहाँ से मिलेगा, बहुत सारे छात्रों को जानकारी होगा, प्राप्त भी कर चुके होंगे जो अपने कॉलेज से जुड़े हुए हैं। यदि आप कॉलेज से नहीं जुड़े हैं तो अपने कॉलेज पे जाइएगा, आपको ये नंबर मिल जाएगा अपने कॉलेज में। हालांकि जो जितने भी कॉलेज है आप देखेंगे नोटिस बोर्ड पर वहाँ पे चिपकाया गया है, यदि वहाँ पे आपको नहीं देखने को मिलता है तो जो भी आपके क्लास टीचर होंगे उनसे आप संपर्क कीजिएगा, आपको मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर नंबर फिल करने के बाद साथियों आपको करना क्या है, यहाँ पर नीचे आ जाते हैं तो आपको एक कैप्चा कोड भरने के लिए कहा जाएगा। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर कैप्चा लिखा गया है, जो कि यहाँ पर मैंने इसको मोबाइल को यहाँ पर रोटेट किया इसलिए यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है। तो जब आप इसको रोटेट करेंगे साथियों, मैं अभी आपको करके दिखा देता हूँ, ध्यान से देखिएगा। ये देखिए, तो यहाँ पर कैप्चा कोड आपको फिल करने के लिए कहा जाएगा। इसी कैप्चा कोड को यहाँ पर फिल करना है और सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। और ऐसे आपको नहीं समझ में आ रहा है साथियों तो मैं आपको बता देता हूँ, ध्यान से देखिए। यहाँ पर आपको करना क्या है इसके बारे में आपको जानकारी नहीं है तो इसका एक नोटिफिकेशन भी जारी किया गया कि यदि आप नहीं कर पाते तो कैसे करना है, किस तरीके से करना है, उसके बारे में आप यहाँ पर ऊपर क्लिक करके एक नोटिफिकेशन डाउनलोड होगा। मैं अभी आपको दिखा देता हूँ नोटिफिकेशन, आप देखिए। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको ये नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा। ध्यान से देखिएगा साथियों, अभी यहाँ पर देखिए, अब यहाँ पर नीचे आ जाइए तो यहाँ पर आपको करना क्या है, डीजी शक्ति जो वेबसाइट है वहाँ पे जाना है सबसे पहले। दूसरे नंबर पे आपको विश्वविद्यालय बोर्ड या सोसाइटी काउंसलिंग या कॉलेज संस्थान अर्थात इंस्टीट्यूट और यहाँ पर नामांकन संख्या आपको ये फिल करना है, जो कि मैंने आपको पहले बताया। इसके बाद आपको वेरिफिकेशन के लिए आपको क्या करना है, कैप्चा कोड क्लिक करना है। उसके बाद जब आपका वेरीफाई हो जाएगा, जो आप इनरोलमेंट नंबर डालेंगे वो फिल करके, उसके बाद सीधा आपको नीचे जाएंगे तो एक चीज़ दिखाया जाएगा और वहाँ पे आपको ई के वाई सी करना पड़ेगा, जिसमें आपको क्या करना पड़ेगा साथियों, आधार संख्या आपको फिल करना पड़ेगा और जो आधार आपके मोबाइल नंबर से जुड़ा हुआ है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा और उसको आपको वेरीफाई करना पड़ेगा। बहुत सारे छात्र ऐसे होंगे जिनको समझ में नहीं आ रहा हो कि आखिर ये कहाँ किया जा रहा है, तो आप ज़रूर बताइएगा। इस पर मैं एक लाइव डिटेल में वीडियो बनाऊंगा कि आप मोबाइल के द्वारा भी इस चीज़ को कर सकते हैं। आपको किसी भी यहाँ पर दुकान पे जाने की ज़रूरत नहीं है, आप इस पोर्टल में आकर आप अपने मोबाइल के द्वारा कर पाएंगे, क्योंकि साथियों ये करना जरूरी है। जब तक आपकी प्रोफाइल यहाँ पर कंप्लीट नहीं होती है तब तक आपको नहीं मिलेगा। और इसका एक और नोटिफिकेशन जारी किया गया, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ, ध्यान से देखिएगा। इसका एक और नोटिफिकेशन जारी किया गया था जो कि अगस्त माह में जारी किया गया था, आप यहाँ पर ध्यान से पढ़िए। 27 अगस्त 2024 की डेट को जारी किया गया था, जिसमें साफ तौर पे यहाँ पे कहा जा रहा है कि यहाँ पर पढ़िए, टैबलेट स्मार्टफोन वितरण से पूर्व डीजी शक्ति पोर्टल पर पात्र प्रत्येक लाभार्थी का आधार पर प्रमाणीकरण कराए जाने के संबंध में ये नोटिफिकेशन जारी किया गया था, जिसमें साथियों आपको जो है आधार यहाँ पे सबमिट करना पड़ेगा और उसको आपको वेरीफाई करना पड़ेगा। जब तक आप वेरीफाई नहीं करते हैं तब तक आपको इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। डिटेल में आप पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, लिखा भी गया है, अवगत कराना है कि टैबलेट स्मार्टफोन के वितरण की कार्यवाही हेतु डीजी शक्ति पोर्टल पर निर्धारित प्रक्रिया एवं शेड्यूल के अनुसार लाभार्थी के डाटा को उनके संबंधित संस्था द्वारा पोर्टल पर तथा अपूर्व किए गए डाटा को संबंधित विभाग द्वारा लॉक किया जाता है। उक्त प्रक्रिया से लॉकिंग उपरांत नई लाभार्थी डीजी शक्ति पोर्टल पर टैबलेट स्मार्टफोन पाने के लिए पात्र होते हैं। पात्र लाभार्थियों के माध्यम से टैबलेट स्मार्टफोन वितरण की जो डुप्ली जो होती है साथ ही डुप्लीकेसी के रोकने के लिए ये आपका डीजी पोर्टल बनाया गया था। और इसमें अब इसमें क्या किया जा रहा है कि आपको इसी के माध्यम से आपको टैबलेट और स्मार्टफोन दिया जाएगा और इसमें आपका अपडेट किया गया है। ये पहले भी आपने इसमें आधार कार्ड फिल करके आपने ई के वाई सी किया था, पहले भी किया था, लेकिन ये हमेशा अपडेट होता रहता है। तो इसलिए यहाँ पर दोबारा आपसे कहा जा रहा है कि दोबारा आप ई के वाई सी कीजिए ताकि यहाँ पर आपका लिस्ट में नाम आ सके। मतलब कहने का ये है कि आप इस उपस्थित है, आपको ये दिखाना पड़ेगा डीजी पोर्टल की ऑफिशियल वेबसाइट पे, और जब आप उपस्थिति दिखा देंगे तो वहाँ पे लिस्ट में आपका नाम आ जाएगा। और जब यदि लिस्ट में नाम आ जाता है साथियों तो आपको इस योजना का लाभ मिलेगा, और यदि आप इसका वेरिफिकेशन नहीं करते हैं तो आपको लाभ नहीं मिलेगा। आप जरूर बताइए कमेंट बॉक्स में, इस पर मैं एक वीडियो बनाऊं डिटेल में या नहीं बनाऊं, क्योंकि बहुत सारे छात्रों को समझ में नहीं आया होगा कि आखिर करना क्या है। तो कमेंट में आप जरूर बताइएगा, और कोई भी आपको कन्फ्यूजन होगा तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, आपको जानकारी मिल जाएगी।